सोशल मीडिया का ये जो दौर चल रहा है, इस दौर में क्या-क्या हो जाता है इंसान को पता भी नहीं चलता। जो सपने देख के इंसान अपने सपनों को संजोता है, वो सपना कब टूट के बिखर जाए उसे पता भी नहीं चलता। और जिस सपने में वो जी रहा होता है, वो सपना कहाँ से कहाँ उसे पहुंचा सकता है, उसे खुद पता नहीं चलता। सोशल मीडिया के दौर पे जब से ये फेसबुक और इंस्टा का जमाना आया है, ना जाने कितने प्यार आसमान छू रहे हैं। और ऐसे ही प्यार का एक कहानी आप सबके बीच सुनाने आया हूं मैं आज, जिस प्यार में एक ऐसा अंधा प्यार है, जिस प्यार के चक्कर में लड़का और लड़की से मिलने जाता है और मिलने के बाद उसकी हालत ऐसी हो जाती है कि उसे समझ में नहीं आता कि जिसे मैंने फेसबुक पे इतना सुंदर और अच्छे तरीके से देखा था, उसका सामने का असली चेहरा क्या है। सामने जाने के बाद उसका प्यार पानी मांगने लगता है कि आखिर ये क्या किया मैंने, और जिससे मैंने इतने बड़े-बड़े वादे किए, जिससे मैंने फेसबुक के माध्यम से, चैटिंग के माध्यम से, जिससे इतने बड़े-बड़े सपने दिखाए, जिसने इतने, जिसे देख के हमेशा देखने का मन करता था, और वो जब सामने आए तो वो किस तरीके से और किस हालत में है, ये देखने के बाद सारा सपना वहीं टूट के चकनाचूर हो जाए। जी हाँ, मैं हूं विजेंद्र सिंह और आप देख रहे हैं news sach tak। कि आज की जो कहानी है वो बिहार के शिवम दुबे और कुचायकोट की रहने वाली पिंकी पांडे की प्रेम कहानी है, जो सोशल मीडिया के माध्यम से परवान चढ़ी और जब अंजाम तक पहुंची तो देखने के बाद शिवम दुबे को समझ में नहीं आया कि ये मैंने जिससे प्यार किया था वो मेरे सपनों की रानी, वो परियों की रानी थी, और सामने देखने के बाद कुछ नज़ारा और ही था। जब शिवम दुबे पिंकी से मिलने के लिए उसके घर पहुंचा तो उसके सारे सपने टूटते हुए नजर आ रहे थे, क्योंकि पिंकी दोनों पैरों से दिव्यांग थी और उसके घर वाले ही इसका देख रेख कर रहे थे। क्रियाक्रम के लिए भी इसे खुद उठा के लेके जाना पड़ता था। लेकिन प्यार में मजबूर शिवम समझ नहीं पाया कि मैं क्या करूं, और पिंकी के घर वाले भी चाहते थे कि किसी तरीके से पिंकी की शादी किसी के साथ हो जाए जिससे इसका जीवन यापन हो, जिसे जो इसे संभालने वाला कोई मिल जाए। और प्यार में जो बड़े-बड़े वादे हो गए थे, इससे शिवम पीछे हटने से भी सोचने लगा कि अगर मैं पीछे हटता हूं तो फिर प्यार की तौहीन हो जाएगी, और इसी वजह से दोनों के बीच में शादी हो गई। शादी के बाद शिवम दुबे पिंकी को लेके पंजाब अपने परिवार के पास पहुंचा। वहां जाने के बाद परिवार वाले इसे ठुकरा दिए, परिवार वाले घर से निकाल दिए। किसी तरीके से दो चार दस दिन वहां रहने के बाद फिर वापस पिंकी को घर लेके आया। पिंकी के ही घर शिवम दुबे इसे वापस लेके आया और यहाँ आने के बाद फिर एक चोरी के मामले में शिवम दुबे को सजा हो गई और वो जेल चला गया। जेल से कुछ महीने बाद आने के बाद फिर वापस जब पिंकी के घर जाता है तो पिंकी के घर वाले उसको वहां से भगा देते हैं, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पे भी काफी वायरल हुआ था और काफी लोगों ने देखा था कि आखिर क्या वजह थी कि पिंकी की मां शिवम दुबे को घर से भगा रही है। और इस बीच धीरे धीरे फिर किसी तरीके से सब बा, सारी बातें समझाया और मनाया गया। फिर पिंकी के परिवार वाले माने और फिर से इन दोनों की शादी कराई। शादी कराने के बाद पिंकी की मम्मी ने कहा कि अब तुम लोग अपने हिसाब से जहां चाहो रह सकते हो, क्योंकि जिस तरीके से तुम लोगों ने शादी विवाह किया था वो मुझे बिल्कुल ही मंजूर नहीं था। लेकिन जब इसने खुद शादी कराई उसके बाद इन दोनों को साथ रहने की मंजूरी दे दी और दोनों साथ हंसी खुशी रहने लगे। वहां से शिवम पिंकी को लेके कुचाय कोट चला गया और कुचाय कोट जाने के बाद वहां काफी दिनों तक रहे और वहां से रहने के बाद लखनऊ चला गया उसे लेके। लखनऊ जाके किसी तरीके से काम धाम किया और अपने पिंकी के साथ काफी हंसी खुशी से अपनी जिंदगी गुजारा, लेकिन वहां भी रह नहीं पाया। फिर वापस वो कुचाय कोट आया है और कुचाय कोट दोनों काफी खुशी से रह रहे हैं। लेकिन मैं इस कहानी के माध्यम से आप सबको यही कहना चाह रहा हूं कि कभी भी परिवार वालों के खिलाफ जाके शादी और संबंध नहीं बनाना चाहिए। आज शिवम दुबे को फेसबुक के माध्यम से जो प्यार हुआ उसमें तो इसको परी परियों की रानी मिली थी, लेकिन सामने कुछ और ही था। सामने का जो दृश्य था उसे देखने के बाद शिवम को समझ नहीं आया कि ये किससे मैंने प्यार किया। आज शिवम दुबे को पिंकी दुबे की सारी प्रक्रिया कराने में मदद करनी पड़ती है, उठा के नहलाना पड़ता है, लेके जाना पड़ता है, हर काम में पिंकी के साथ में शिवम को रहना पड़ता है। और इसी वजह से शायद बीच बीच में उन दोनों के बीच में तकरार भी होता रहा है। इसलिए मैं यही कहूंगा कि जितने भी लोग इस त, इस कहानी को सुन रहे हैं और चाहे जो भी सोशल मीडिया से सोशल मीडिया के माध्यम से एक दूसरे से प्यार के संबंध को जोड़ना चाह रहे हैं, उन सबको इस बात का जरूर ध्यान देना चाहिए कि हम जिससे बात कर रहे हैं वो सामने आखिर कौन है। बिना मिले जुले, बिना जान पहचान के कभी किसी तरीके की कस्में, किसी तरीके के वादे ना करें, क्योंकि आपका भविष्य भी कुछ खराब हो सकता है। आपके सामने भी कुछ ऐसी चीजें आ सकती हैं जिस समय आप ये समझ में आपके समझ में ना आए कि मैं क्या करूं, मैं हाँ करूं या ना करूं, और वहां जाने के बाद पछताना ना पड़े। आज शिवम दुबे और पिंकी की कहानी से ये समझ में आता है कि ये दोनों तो किसी तरीके से एडजस्ट कर गए और आज उनके परिवार में खुशी आने वाली है। ये कामना है कि उसका बच्चा स्वस्थ हो, लेकिन शिवम को अपने माँ बाप की बातों को जरूर सुनना चाहिए और उनके बातों को जरूर ध्यान देना चाहिए, क्योंकि कोई भी माँ बाप अपने बच्चे को कभी गलत रास्ते पे नहीं लेके जाता। धन्यवाद।